सर्दियों में आपने कई तरह की सब्जियाँ बनाकर खाई होंगे, तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी बिल्कुल नए तरीके से kavach ki sabji. और ये बहुत ही आसानी से बहुत ही कम मेहनत में बनने वाली सब्जी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप लोगों भी एक बार मेरी तरीका से केवाच का सब्जी बनाकर खाना, आप लोगों को भी ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Pak Vidhi में। तो दोस्तों, अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल Pak Vidhi को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो केजी केवाच लिए हैं। तो अभी ये आपको बहुत ही ज़्यादा लग रहा होगा, जब हम इसको उबाल कर छीलेंगे तो ये बहुत ही कम होगा, तो इसीलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा केवाच लेंगे। अब एक कुकर लेंगे और इसमें सारा केवाच इस तरह से डाल देंगे। तो अब इसमें सारा कबछुआ डाल देंगे। तो कबछुआ को हर एक एरिया में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। कहीं पर इसे केवाच बोला जाता है तो कहीं पर इसे कौच। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो हम इसमें जितना कबछुआ डाले हैं उसका आधा पानी डालेंगे। अब इसका ढक्कन लगाएंगे और इसमें एक सीटी लगाएंगे। तो हम इसमें ज़्यादा सीटी नहीं लगाएंगे क्योंकि ये एक सीटी में ही अच्छे से पक जाएगा। तो कुकर को अच्छे से ठंडा होने देंगे, तब हम इसका ढक्कन खोल लेंगे। अब इसको किसी बर्तन में निकाल लेंगे और इसको गर्मा-गर्म ही छीलेंगे। तो हमें कबछुआ को गरम-गरम ही छीलना है, नहीं तो ये ठंडा होने के बाद अच्छे से नहीं छिलेगा और ना ही इसका ये वाइट वाला पत्ती निकलेगा। तो आप इसको गर्मा-गर्म ही फटाफट से छील लें। तो इसको छीलने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी, इसका छिलका बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो देखिए इसको इस तरह से पकड़ेंगे और खींचेंगे तो इसको हल्का इस तरह से नाखून से तोड़ देंगे और इसका छिलका को इस तरह से बाहर खींच लेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से छिल जाता है। तो इसका ब्लैक कलर के सारे छिलके अच्छे से निकाल देंगे। अब हम इसका पत्ती निकालेंगे। तो ये वाइट कलर का दिख रहा होगा जिसमें बीज है, उसको इस तरह से बाहर खींच कर निकाल देंगे। तो हमें इसमें ना तो बीज का इस्तेमाल करना है और ना ही इस पत्ती का। तो देखिए तभी हमने कितना सारा कबछुआ लिए थे और इसे छील कर आखिर में थोड़ा ही बचा है। तो चलिए अब सब्जी बनाना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले चूल्हे पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें तेल डालेंगे। तो मैं इसमें दो बड़ा चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे पाँच छः सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा। जीरा चटकने के बाद इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से बारीक बारीक काट करके डालेंगे। केवाच का सब्जी बनाने के लिए प्याज का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करें ताकि सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हो।
तो प्याज को बस हल्का पका ले, तब हम इसमें छिला हुआ सारा केवाच डाल देंगे। डालने के बाद इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो इसको तेल में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको दो से तीन मिनट तक बढ़िया से भूनेंगे। तो इसको बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो। तो इसको बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे और इसे चलाते हुए बढ़िया से फ्राई करेंगे। तो देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। तो सारे को इस तरह से निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। आप चाहे तो इसका भुजिया भी बनाकर खा सकते हैं। इसका भुजिया भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। और वापस से कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद इसमें टमाटर डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें फिर से प्याज और हरी मिर्च काट कर डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालूँगी क्योंकि मैं पहले ही प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा कर लिया है। अब इसको इस तरह से पका लेंगे। तो देखिए टमाटर गल गया है। अब इसमें डालेंगे लहसुन प्याज का पेस्ट। लहसुन प्याज का पेस्ट डालने से सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब इसको एक से दो मिनट तक भूनेंगे। अगर आप खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको हटा सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच नमक, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और साथ ही में डालेंगे एक से दो चम्मच धनिया पाउडर। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच सब्जी मसाला। आप इसके जगह दूसरा और कोई मसाला का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाला को दो से तीन मिनट तक बढ़िया से भून लेंगे। तो मसाला अच्छे से भून गया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो इसमें थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। तो अब इसमें एक उबाल आने देंगे। जब ये उबलने लगेगा तब हम इसमें सारा फ्राई किया हुआ केवाच डाल देंगे। केवाच डालने के बाद इसको बढ़िया से मसाला में मिक्स करेंगे और इसको मसाला के साथ चलाते हुए एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। तो इस तरह से ये मसाला के साथ बढ़िया से फ्राई हो जाएगा और सब्ज़ी भी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो देखिए मसाला के साथ ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें डालेंगे पानी। तो मैं इसमें थोड़ा सा ही पानी डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसको ऐसे सूखा भी खा सकते हैं। इसकी सूखी सब्ज़ी भी बहुत ही टेस्टी लगती है, लेकिन मेरे यहाँ सभी को ग्रेवी वाला सब्ज़ी इसका पसंद है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ। अब इसको मिला देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। अब हम लास्ट में डालेंगे गरम मसाला।
गरम मसाला डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए ये अच्छे से उबल गया है और इसमें ग्रेवी भी बहुत ही कम बचा है। अब आँच को बंद कर देंगे और इसको निकाल लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी मसालेदार kavach ki sabji बनकर तैयार है। तो दोस्तों आप इसको रोटी, चावल, पूरी पराठे किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो दोस्तों आज का रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और आप सभी भी एक बार मेरी तरीका से केवाच का सब्जी बनाकर ज़रूर खा। तो दोस्तों अगर आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल Pak Vidhi को ज़रूर सब्सक्राइब करें।